नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी किसी भी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं और किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी के लिए जो ऑनलाइन मॉक टेस्ट होते हैं उनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है और उसके लिए टेस्ट बुक एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर एक ऑफर चल रहा है जिससे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं 640 एग्जाम इसमें कवर किए गए हैं और टेस्ट बुक में छप्पन हज़ार से ज़्यादा मॉक टेस्ट उपलब्ध हैं। तीन सौ उनसठ रुपये में आपको एक ईयरली पास मिल जाएगा, एक कोड मिल जाएगा और आप लोग एक साल तक लगभग छप्पन हज़ार मॉक टेस्ट दे सकेंगे। टेस्ट बुक एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, बारह भाषाओं में, बारह लैंग्वेज में यहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट उपलब्ध है और इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। ये ऑफर की जो लास्ट डेट है वो आज है। एक कोड याद रखिएगा टी डब्ल्यू पी, तभी तभी आपको ये लाभ मिलेगा। टी डब्ल्यू पी यानी target with P S Parihar. चलिए शुरू करते हैं आज की सूचना को। सबसे पहली जो सूचना है वो है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की PCS J के 303 पदों पर भर्ती को आवेदन आज से शुरू हो गए हैं। उत्तर प्रदेश में न्यायिक सेवा के अधिकारियों के चयन के लिए होने वाली PCS J भर्ती प्रक्रिया चार साल बाद शनिवार से शुरू होगी। पिछले हफ्ते ही मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों से कहा था कि इस महीने चार भर्तियों के आवेदन शुरू होंगे। एक तो थी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से चिकित्सकों की भर्ती जो पाँच तारीख को तेईस सौ अस्सी विज्ञापन जो तेईस सौ अस्सी पदों के लिए जो विज्ञापन जारी हुआ था। दूसरी भर्ती के लिए मैंने आप लोगों को जानकारी दी थी कि SSC की जो भर्ती है सी एच एस एल, उसका विज्ञापन छः तारीख को जारी हो जाएगा, उसके आवेदन शुरू होंगे। चौथी भर्ती के लिए मैंने आप तीसरी भर्ती के लिए मैंने आप लोगों को जानकारी दी थी कि यूपी ट्रिपल एस सी से एक भर्ती का आवेदन 19 तारीख से शुरू होंगे और वो बासठ पदों पर जूनियर असिस्टेंट की है। चौथी भर्ती के बारे में मैंने जानकारी दी थी कि इसी महीने आपको PCS J का विज्ञापन भी देखने को मिलेगा। तो ये विज्ञापन लोक सेवा आयोग ने जारी कर दिया है। लोक सेवा आयोग में एक विज्ञापन पहले से ही चल रहा है चिकित्सकों की भर्ती का, अभी भी चल रहा है, चूँकि वो पाँच तारीख को ही शुरू हुआ था। और ये लोक सेवा आयोग ने दूसरा विज्ञापन शुरू किया है और ये PCS J का, इसमें कुछ बदलाव होने थे जिसकी वजह से इस भर्ती में काफ़ी देरी हुई। और लिखा है कि इसी साल अप्रैल में कैबिनेट बैठक में उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा चतुर्थ संशोधन नियमावली 2022 को मंजूरी दी गई थी। नए नियमों के अनुसार अब अंग्रेजी भाषा के 200 अंकों के प्रश्न पत्र के बजाय अंग्रेजी और हिंदी भाषाओं के 100-100 अंक होंगे। न्यायिक अधिकारियों की भर्ती में दिव्यांगों के लिए 4% आरक्षण का भी प्रावधान कर दिया गया। तो ये एक दो प्रमुख बदलाव किए गए हैं। ये एक तो ये जो 200 नंबर की जो अंग्रेजी आती थी इसमें 100 हिंदी और 100 अंग्रेजी कर दिया गया है। और एक जो है कि ओ बी, दिव्यांगों का रिजर्वेशन ये बदलाव हुआ। यहाँ पर लिखा कि लोक सेवा आयोग की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर शनिवार से ये ऑनलाइन आवेदन शुरू हो जाएंगे। ऑनलाइन फीस जमा करने की अंतिम तिथि 6 जनवरी रखी गई है। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 10 जनवरी रखी गई है और 22 से 35 वर्ष के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। बाकी सभी भर्तियों में 40 वर्ष एज रखी रखी जाती है, लेकिन PCS J में 35 वर्ष कुछ बदलाव इसमें हमेशा से रहते हैं, अटेम्प्ट इत्यादि को लेकर के भी। सचिव आलोक कुमार ने अभ्यर्थियों को विस्तृत विज्ञापन देखने के बाद और योग्य होने पर ही आवेदन करने की सलाह दी है। आयोग ने इससे पहले 2018 में 610 पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू की थी, जो 20 जुलाई 2019 को पूरी हुई थी। उसके बाद से अभ्यर्थी इस भर्ती के इंतजार कर रहे थे और इसी साल अप्रैल में कैबिनेट की बैठक में ये बदलाव हुआ। तो फिलहाल ये ये संक्षिप्त विज्ञापन है जो आज के समाचार पत्रों पर ये आपको देखने को मिल जाएगा। और आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल अवश्य ज्वाइन कर लें, वहाँ पर भी बहुत सारी सूचनाएं दी जाती हैं। मेरे टेलीग्राम चैनल के लिंक मेरे प्रत्येक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी जाती है। आयु सीमा यहाँ पर लिखा है कि 1 जुलाई 2023 से आयु की गणना होगी और कम से कम 22 वर्ष की आयु होनी चाहिए। दिव्यांगों को छूट दी गई है, 50 साल तक आवेदन कर सकते हैं दिव्यांग। अगली सूचना है चयन बोर्ड की, इसके बाद भी हम लोग बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी की। चयन बोर्ड पर प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों का प्रदर्शन। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड कार्यालय पर मांगों को लेकर के प्रदर्शन करते TGT PGT परीक्षार्थी। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड 2016 और 21 की प्रतीक्षा सूची में शामिल अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन किया। प्रदर्शन में शामिल प्रतियोगी छात्रों ने उप सचिव को ज्ञापन देकर के तत्काल नियुक्ति के लिए पैनल जारी करने की मांग की। प्रदर्शन में शामिल अभ्यर्थियों ने कहा कि मनोज कुमार पांडे बनाम उत्तर प्रदेश सरकार और दो अन्य मामलों में न्यायालय ने चयन बोर्ड को जो आदेश दिया है उसका क्रियान्वयन शुरू करें। चयन बोर्ड पोर्टल खुलवा करके प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों को विद्यालय अधिमान्यता भरने का विकल्प दे। अभ्यर्थियों का दावा है कि उप सचिव नवल किशोर ने आश्वासन दिया है कि चयन बोर्ड पूरी तरीके से सकारात्मक है और इसके लिए जल्द प्रक्रिया शुरू की जाएगी। प्रदर्शन में धर्मेंद्र पांडे, ललित तिवारी और धर्मेंद्र यादव इत्यादि विद्यार्थी शामिल रहे। तो 2016 और 21 के ये विद्यार्थी हैं, हाई कोर्ट गए थे, हाई कोर्ट ने आदेश दिया था और अभी तक जो सूची है वो जारी नहीं की गई है। इन विद्यार्थियों को नियुक्ति पत्र प्रदान नहीं किया गया है। आज के समाचार पत्रों में अगली प्रमुख जो सूचना है वो है यूपी ट्रिपल एस सी की। लिखा है अवर अधीनस्थ सेवा भर्ती परीक्षा का परिणाम जारी। कल इसके बारे में मैंने वीडियो बनाया था। यूपी ट्रिपल एस सी ने कल लोअर का परिणाम जारी कर दिया है, उसी के बारे में है और सभी कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो भी जारी किया है। सबसे ज़्यादा जो कट ऑफ गया है, सबसे ज़्यादा वो ईओ का गया है, हमेशा से जाता है। और चकबंदी आयुक्त का पद था, विपणन निरीक्षक का पद था, पूर्ति निरीक्षक का पद था, सहायक उद्यान निरीक्षक का पद था और अपर सूचना अधिकारी का भी पद था। अप्रैल या मई के महीने में आपको एक नई लोअर की भर्ती देखने को मिलेगी जिसमें ये सब पद रहेंगे। पदों की संख्या 800, 700, 800 के आसपास रहेगी।
और बाकी सब सूचनाएं वही हैं जो मैंने कल की वीडियो में बनाई थी और कल जो यूपी ट्रिपल एस सी से जो नोटिस जारी हुई थी। अब हम लोग बात करेंगे लेखपाल भर्ती की। लेखपाल भर्ती की सूचना अच्छी नहीं है और विद्यार्थियों को थोड़ा सा झटका जरूर लगेगा कि इसके परिणाम में अभी देरी हो सकती है। कल देर रात को मैंने इसके बारे में वीडियो बनाया था। एक छात्र हैं संजीत यादव, उन्होंने पूछा था यूपी ट्रिपल एस सी के जो सदस्य हैं एक्टिव अशोक अग्रवाल जी, उन्होंने ये जवाब दिया था जब पूछा गया कि ये लेखपाल भर्ती का जो परिणाम हो कब आएगा, चार महीने हो चुके हैं, तो इनका ये जवाब था कि पुलिस जांच चल रही है और इस कारण दो से तीन माह का समय अभी और लग सकता है। तो कुल मिलाकर के लेखपाल भर्ती का जो विद्यार्थियों को इंतजार करना पड़ेगा, थोड़ा सा इसको साइड में रख करके जो अन्य भर्तियां हैं उस पर विद्यार्थी ध्यान दे सकते हैं। Airport authority of India double A I में करें आवेदन। पाँच सौ छियानवे पदों पर भर्ती निकली है। जूनियर एग्जीक्यूटिव के पदों पर यह भर्ती है। सत्ताईस वर्ष अधिकतम आयु मांगी गई है। आयु गणना इक्कीस जनवरी दो हज़ार तेईस से होगी। उम्मीदवारों के पास मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी में सिविल, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स आदि विषयों में डिग्री और अन्य निर्धारित पात्रताएं होनी चाहिए। आप लोग विस्तृत नोटिफिकेशन देख लें। वेबसाइट वही है double A I dot A E R O, ये नीचे लिखी हुई है, इसे देख लीजिए। आवेदन की जो लास्ट डेट है बाईस December के पहले, बाईस December से लेकर के इक्कीस जनवरी दो हज़ार तेईस तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। लास्ट डेट याद रखिएगा, इक्कीस जनवरी के पहले पहले आप लोगों को आवेदन करना। भर्ती गेट की जो परीक्षा होती है दो हज़ार बीस, इक्कीस और बाईस में जो आपने अंक प्राप्त किए गए हैं उस आधार पर शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। उसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और इस अधिक जानकारी आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ही मिल पाएगी। दूसरी भर्ती मध्य प्रदेश की है। मध्य प्रदेश हाई कोर्ट से चालीस पदों पर भर्ती निकली है जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट की। अठारह, यहाँ पर देखिए एज लिखा हुआ है, अठारह से लेकर के पैंतीस तक तक पात्रता यहाँ पर लिखी हुई है कि उम्मीदवारों के पास मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से संबंधित विषय में graduation, MTech degree, computer diploma एवं अन्य पात्रता होनी चाहिए। इसके लिए भी आपको विस्तृत नोटिफिकेशन देखना होगा। बस जानकारी ये मिली है कि आप देख लीजिए यहाँ पर चालीस पदों पर हाई कोर्ट से एमपी भर्ती आई है। चयन प्रक्रिया लिखा कंप्यूटर आधारित ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट होगा, बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, परीक्षा भी होगी और इसकी जो लास्ट डेट यहाँ पर लिखा है कि तेईस सितंबर तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं। वेबसाइट है M P H C dot G O V dot in. आज के लगभग सभी प्रमुख समाचार पत्रों में ये चार साल के स्नातक ऑनर्स की डिग्री के बारे में भी जानकारी दी गई है। लिखा है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी दो हज़ार तेईस से स्नातक कार्यक्रम की पढ़ाई का ढांचा पूरी तरीके से बदलने जा रहा है। नई शिक्षा नीति के तहत स्नातक ऑनर्स की डिग्री चार वर्ष की पढ़ाई पूरी करने के बाद ही मिलेगी। नई शिक्षा नीति के तहत तैयार इस कार्यक्रम में छात्र अब स्नातक की डिग्री तीन साल में एक सौ बीस क्रेडिट पॉइंट और ऑनर्स की डिग्री चार वर्ष में एक सौ साठ क्रेडिट पॉइंट प्राप्त करने के बाद पा सकेंगे। इसे curriculum and credit framework for under graduate programme का नाम दिया गया है। नए मसौदे के तहत छात्रों को कोर एरिया की डिग्री के साथ साथ अपने मनपसंद विषयों को चुनने की आज़ादी, बीच में पढ़ाई छोड़ने से लेकर के विश्वविद्यालय तक को अपनी सहूलियत के हिसाब से बदलने का मौका मिलेगा। आप लोग विश्वविद्यालय को बदल भी सकते हैं बीच में ही।
छात्र जहां बीच में पढ़ाई छोड़ेगा वहीं से उसे साल भर के भीतर जारी करने का विकल्प भी मिलेगा। लिखा है जो चार साल का कोर्स होगा उसमें स्नातक नहीं स्नातक ऑनर्स की उपाधि मिलेगी और चौथे वर्ष में शोध का विषय भी चुन सकते हैं। उन्हें ऑनर्स यानी ऑनर्स विद रिसर्च की भी डिग्री मिलेगी। चौथे वर्ष की बात करें, मौजूदा छात्र भी इस विकल्प को चुन सकते हैं। सेना के तीनों अंगों में एक लाख पैंतीस हज़ार कर्मियों की कमी है। भारतीय सेना के तीनों अंगों में लिखा नौ सेना सबसे ज़्यादा जो रिक्तियां वो थल सेना में है एक लाख अट्ठारह हज़ार, नौ सेना में ग्यारह हज़ार पाँच सौ सत्तासी, वायु सेना में करीब पाँच हज़ार आठ सौ उन्नीस पद रिक्त हैं, ये संसद में बताया गया है। लिखा कि इस तीनों सेनाओं में हर साल करीब साठ हज़ार पद रिक्त होते हैं और इनमें से पचास हज़ार थल सेना के ही होते हैं। कोविड के चलते दो साल से भर्तियां नहीं हो पाई, इसलिए पदों की संख्या बढ़ गई है। फिलहाल इस वर्ष अग्निवीरों की तीन तीन हजार रिक्तियों को भरा जाएगा। आज के वीडियो में इतना ही। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।